एक बात आप समझिए कि हर इंसान सरकारी नोकरी नहीं कर सकता हर व्यक्ति सरकारी नोकरी के लिए नहीं बना है अपने टेलेंट को जानिए केबल नोकरी करने से पैसा नहीं कमाया जा सकता है आप कभी देखिएगा आपने विदेश जो दूसरे कंट्रीज है आपने कभी वहा अब इसकी नोकरी पक्की है, जीवन भर अब ये बिल्कुल सेफ है, सिक्योर है और बस हो गया लेकिन दूसरे देशों में सरकारी नोकरी का कल्चर नहीं है, वहाँ परफॉर्मेंस का मतलब है इमानदारी से अगर आप जबाब देश सकें तो मुझे बताओ, आप सरकारी नोकरी क्यों करना चाहते हो, नो डाउट पैसा आपको कमाना है, पैसा चाहिए, मैं इसलिए नहीं पूछ रहाँ, प्राइवेट जॉब में भी बहुत पैसा है, लेकिन भारत का युवा या भारत के लोग सरकारी नोकरी को ही अच्छा क्यों मानते हैं, सरकारी नोकरी के पीछे ही हम क्यों भागते हैं, उसका कारण है, काम नहीं करना पड़ता, ये हमारी मेंटिलिटी है, काम नहीं करना पड़ेगा, काम नहीं भी करेंगे, तो कोई माई का लाल निकाल नी सकता, ये हमार भी करेंगे तो कोई नोकरी से निकाल नी सकता ये हमारी सोच है या 90% लोगों की सोच है कुछ लोग बोलेंगे नहीं ज़र आप ऐसा कैसे बोल सकते हो तो भाई आप शायद अलग हो सकते हैं लेकिन मैं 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 जोरिटी की बात कर रहा हूं तो हमें इस सोच को बदलना है हम सर नी रहे हो और अगर आप जोर्ट से ज़्यादा बेहिसाब पैसा आपके बास आ रहा है वो ज़्यादा दिन तक टिकेगा नहीं तो जैसी महनत कर रहे हो वैसा पैसा कमाना सीखो है ना, फ्री का, शॉट कट का ये पैसा किसी काम कर नहीं होता है, मेहनत करिए एप्स पर और यहां से 10 रुपए कमाए, वहां से 15 रुपए कमाए, लोग आपको गरीब बनाने पर, गरीब सोचने पर मजबूर कर रहे हैं आप कभी सोच कर देखो यहां से ये करोगे तो 10 रुपए मिलेंगे, यहां से ये करोगे 15 रुपए मिलेंगे, हमारा दिमाग ही इन में इतना बीजी कर दिया है कि हम सोचते हैं, 5 रुपए यहां से कमा लेंगे, 10 यहां से, हम कभी लाखों तक पहुँचे नहीं पाते हम 10-15 रुपए एकटे करने में लगे हुए हैं हम अपने आपको टेलेंट अपने टेलेंट को डेवलप करें अपने आपको काबिल बनाने पर काम करें कि यार एक बार में लाखों रुपए आने चाहिए क्या 10-15 रुपए ये एप से 5 जोड़े ये इससे करें ये सब एक बहुत बड़ा जाल है जिसमें बेरोजगारों को और जिनके बास काम नहीं है उनको फसाया जा रहा है इस बात को समझीए कि हम अपना टाइम लाखों कमाने वाला भी हम बन सकते हैं नहीं तो 10-15 रुपए तो हम बटोरी रहें इदर उधर से तो समझीए फैक्ट को समझीए